नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं LIVE BIHAR. Bihar विधानसभा चुनाव 2020 में महागठबंधन की अकेले नैया पार लगाने वाले नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अब असम में पहुंच गए हैं, क्योंकि असम में बहुत जल्द चुनाव होने वाले हैं। 26 फरवरी को चुनाव आयोग ने तिथियों की घोषणा कर दी कि किस किस तारीख को असम में चुनाव होंगे। तारीख जो मुकर्रर की गई है उसके अनुसार 27 मार्च, 1 अप्रैल और 6 अप्रैल को तीन चरणों में असम में चुनाव कराए जाएंगे। 126 विधानसभा की सीटों पर यह चुनाव होने में, ऐसे में RJD भी अब अपनी पूरी ताकत झोंकते नजर आ रही है। तेजस्वी यादव कल यानी कि 26 फरवरी को ही जैसे ही तिथियों की घोषणा हुई वो गुवाहाटी जा पहुंचे। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार से एयरपोर्ट पर उनका जोरदार स्वागत RJD के कार्यकर्ता वहां पर कर रहे हैं। और ऐसे में एक और विजुअल हमारे सामने आया है जहां पर तेजस्वी यादव के फैंस अब उनके तस्वीरों को अपने कार पर लगाकर भी घूमते नजर आ रहे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि एक कार के पीछे के पूरे हिस्से पर तेजस्वी यादव ही आपको नजर आएंगे। तो Bihar में झंडा गाड़ने के बाद अब तेजस्वी यादव की लोकप्रियता इस कदर बढ़ गई है कि असम में भी उनके जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के बाद शायद ही RJD का कोई ऐसा नेता होगा जिसकी लोकप्रियता शायद इतनी ज्यादा बढ़ गई होगी। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से एयरपोर्ट पर तेजस्वी यादव का जोरदार स्वागत हो रहा है। तेजस्वी यादव अब जब गुवाहाटी पहुंचे हैं तो वहां पर प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस के हैं सह राज्यसभा सांसद, उनसे भी उन्होंने मुलाकात की है और गठबंधन की तैयारियां जोरों पर है कि आखिर RJD अगर असम के विधानसभा चुनाव में उतरेगी तो किन किन के साथ गठबंधन होगा। वहीं जब इस मुद्दे को लेकर जनरल सेक्रेटरी श्याम रजक से बात की गई तो उन्होंने कहा कि अभी तक गठबंधन की रूपरेखा कोई तैयार नहीं हुई है, लेकिन बातें चल रही हैं। कांग्रेस के साथ भी अभी तक गठबंधन को लेकर कोई डील नहीं हो पाई है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि RJD के सीनियर लीडर और पूर्व मंत्री अब्दुल बारी सिद्दीकी भी पिछले तीन दिनों से गुवाहाटी में मौजूद हैं और तमाम जो भी गठबंधन के विकल्प हैं उस पर विचार कर रहे हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि RJD किसके साथ गठबंधन करके असम के रण में उतरती है बीजेपी को हराने के लिए। क्या RJD कांग्रेस के साथ एक बार फिर जाएगी असम विधानसभा चुनाव में बाजी मारने के लिए? RJD किसके साथ गठबंधन करती है? तेजस्वी यादव का नाम असम में कितना ज्यादा RJD को जीत दिला पाता है, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल RJD पूरी जोर शोर से असम विधानसभा के चुनाव की तैयारियों के साथ ही केरल और पश्चिम बंगाल की तैयारियों पर भी नजर गड़ाए हुए है, तैयारी पूरी तौर पर कर रही है। बीजेपी को हराने के लिए RJD ने एक बात साफ कर दिया है कि वो किसी भी अन्य विपक्षी दल के साथ गठबंधन के लिए तैयार है। ऐसे में अब देखना होगा कि जब विधानसभा के चुनाव होंगे तो किन गठबंधनों के साथ RJD इन तीन राज्यों के चुनावों में उतरती है। बने रहिए LIVE BIHAR के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
LIVE BIHAR YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।